जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम अजीत सिंह और आप मेरा ये यूट्यूब चैनल देख रहे हैं Dadda Ki Khari Khari. तो साहब आज ना फेसबुक पे हमारा एक ग्रुप है घुमक्कड़ी जिंदाबाद, उस पर एक पोस्ट आई, उस पर एक मित्र ने एक बड़ा दुखद समाचार ये दिया कि उनके एक मित्र थे, वो केदारकंठा विंटर ट्रैक करने गए थे और वहाँ उनकी Pulmonary Edema के कारण बड़ी दुखद मृत्यु हो गई। Pulmonary Edema मतलब हाई एल्टीट्यूड पे, उस एल्टीट्यूड पे जहाँ आपको ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और सांस लेने में दिक्कत आती है, और आमतौर पे ऐसा जो होता है वो दस बारह पंद्रह हज़ार फीट की हाइट के आसपास ना आपको ऑक्सीजन की कमी होने लगती है, आपको सांस नहीं आती है, तो फेफड़ों में पानी भर जाता है और उस वजह से मृत्यु हो जाती है। ये Acute Mountain Sickness का एक अगला एक कॉम्प्लिकेशन है, अगले लेवल का। तो एक, एक युवक की जो है वहाँ पे मृत्यु हुई है। तो उस पर आज एक चर्चा चल रही थी, तो उस पर उसका जवाब देने के लिए उस पर बहुत सारे लोग अपने अपने राय रख रहे थे। तो उस पर मैंने पोस्ट लिखी, तो बहुत सारे फ्रेंड्स ने कहा कि नहीं आप इस पर एक वीडियो भी बनाइए, ये बहुत ज़रूरी है, बड़ी जानकारी, इस जानकारी की बहुत ज़्यादा कमी है लोगों में और ये इस पर डिस्कशन होना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि हालांकि फेसबुक पे तो बहुत सारे, मैं क्योंकि मैं फेसबुक पे पिछले सात आठ नौ साल से एक्टिव हूँ, तो मेरे सारे रीडर्स जो है वो मेरे बारे में अच्छी तरह जानते हैं कि I am a very avid traveller. मैंने बहुत ज़्यादा घुमक्कड़ी की है ज़िंदगी में, और मैं ये मानता हूँ कि मेरे जीवन में अब तक मैंने जो कुछ सीखा है उसमें जैसे मेरी स्कूल कॉलेज की शिक्षा तो फॉर्मल बहुत ज़्यादा हुई नहीं, मैं स्कूल तो सिर्फ टेंथ तक गया हूँ, उसके बाद तो मैंने जो भी पढ़ाई की घूमते फिरते की है, कहीं से प्राइवेट बीए कर लिया, कहीं से प्राइवेट एमए कर लिया, बारहवीं भी प्राइवेट ऐसे ही कर ली। तो स्कूल कॉलेज जाने का तो मुझे मौका नहीं मिला। तो मेरी शिक्षा जो है या तो पढ़ने पढ़ाने से हुई या घुमक्कड़ी से हुई, ट्रैवलिंग। और मैं ये मानता हूं कि एजुकेशन का सबसे इफेक्टिव माध्यम यदि जीवन में कोई है तो वो ट्रैवलिंग है, घुमक्कड़ी। इसलिए मैं हमेशा पेरेंट्स को बोलता हूं कि अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैवल कराइए, उनको घुमक्कड़ी कराइए। तो एक आम टूरिज्म में और ट्रैवलिंग में अंतर क्या होता है पहले तो ये समझ लीजिए। यदि आप अपने बच्चे को एसी में, हवाई जहाज़ में टिकट बुक करा के कहीं घूमने भेज रहे हैं, वहाँ आपने पहले ही जो है आ, उसके लिए होटल बुक करा दिया है, जब वो हवाई जहाज़ से उतरेगा तो एक आदमी उसको रिसीव करने आएगा रेलवे स्टेशन पे या प्लेटफॉर्म पे, वहाँ पे जो है बाहर उसके लिए एक गाड़ी खड़ी रही, खड़ी इंतज़ार कर रही होगी, एक आदमी उसका सूटकेस उठा के चलेगा, फिर वो लड़का आपका तीन दिन वहाँ घूमेगा एक गाइडेड टूर के साथ। और ये इसे घुमक्कड़ी नहीं कहते, इससे आपका बच्चा कुछ नहीं सीखता, इससे अच्छा उसको अपने घर में रखो। बच्चे को सब घूमना सिखाओ बिना किसी प्लानिंग के, बिना किसी आइटनरी के। जहाँ मन किया मुंह उठाया, बैग कंधे पे लादा, चल दिया, कोई रिजर्वेशन नहीं, कोई प्लानिंग नहीं, स्लीपर में गया, एसी में गया, जनरल में गया, बस में गया, ट्रक में गया, टेम्पो में लटक के गया, बिना किसी प्लानिंग के, बिना किसी रिजर्वेशन के, जहाँ मन किया वहाँ मुंह उठा के चल दिया, एक दो दिन चार दिन घूमा, न सोने का ठिकाना न रहने का ठिकाना। ये जो घुमक्कड़ी होती है ना साहब, इसे कहते हैं ट्रैवलिंग। और असली अनुभव व्यक्ति को यहां से मिलता है। वो लग्जरी टूरिज्म किसी काम का नहीं होता, वो तो टच एंड गो टूरिज्म होता है। तो मैं हमेशा कहता हूं कि शिक्षा का सबसे बड़ा माध्यम ये इस किस्म की घुमक्कड़ी ट्रैवलिंग है। और तब मैंने सारी ज़िंदगी ये ट्रैवलिंग की है, और मैंने तो मैंने और ये मैंने सोच रखा है कि मैं यूट्यूब पे भी अपने घुमक्कड़ी के किस्से सुनाऊंगा आपको, और ये बताऊंगा कि आपको घुमक्कड़ी कितना कुछ सिखाती है, कितने रिच एक्सपीरियंसेस होते हैं ट्रैवलिंग के। तो अच्छा, उसके बाद सब शुरू में तो घुमक्कड़ी होती थी हमारी, वही रेल से, बस से। उसके बाद जब हमारे पास बाइक आई तो हम बाइक से घूमने लग गए, और बाइक से लंबे लंबे, बहुत लंबे लंबे टूर किए था मैंने और मेरी पत्नी ने। हम जून के महीने में जलंधर से अपनी पैशन बाइक से चले, सौ सीसी की बाइक, उस पर दो क्विंटल के हम दोनों, और बनारस से चले महापुर आ गए जून के महीने में। अच्छा, मजे की बात है, हेलमेट न चश्मा। तो उसके बाद सब हमने बुलेट खरीद ली। बुलेट भी खरीदे हुए मुझे शायद सत्रह में खरीदी थी, आज हो गए चार पाँच साल। तो 500 सीसी की थंडरबर्ड बुलेट ले ली, फिर बुलेट से घुमक्कड़ी की तब पिछले पाँच सालों में मैं शायद पचास हज़ार किलोमीटर अपनी बुलेट से घूम चुका हूँ। इससे पहले जब तक पल्सर पैशन और वो सब थी, उनसे भी एक आध लाख किलोमीटर घूमे। तो ये घुमक्कड़ी के जो हमारे जो ट्रैवलिंग ग्रुप्स हैं ना फेस फेसबुक पे, उस पर बहुत सारे लोग सवाल करते हैं। और आज जब उस बच्चे की मृत्यु वहाँ केदारकंठा ट्रैक में हो गई, Pulmonary Edema के कारण, हाई एल्टीट्यूड के कारण, तो उस पर एक बड़ी बहस छिड़ी और बहुत सारी जानकारी शेयर करने की हमें ज़रूरत महसूस हुई।
तो मैं आपको बता दूं कि ये केदारकंठा ट्रैक है। जब आप ये यमुनोत्री की तरफ जाते हैं ना, देहरादून से यमुनोत्री की तरफ जाते हैं, तो वहाँ पे एक जगह पड़ती है सांकरी। सांकरी से थोड़ा सा और ऊपर जाते हैं तो वहाँ पे एक बेस कैंप होता है। वहाँ से फिर विंटर्स के टाइम पे टाइम पे जबकि चारों तरफ स्नो हो जाती है तो वहाँ पे एक ट्रैक होता है, उसको केदारकंठा ट्रैक बोलते हैं। बेस कैंप में लोग रात को सोते हैं, वहाँ पर ऊपर बर्फ़ में टेंट्स लगे होते हैं और वहाँ से फिर चढ़ना शुरू करते हैं सुबह चार बजे और फिर वहाँ से वो दो तीन घंटे का ट्रैक करके दो, दो दोपहर दो बजे तक वापस आ जाते हैं और बल्कि फिर वहाँ से वापस सांकरी उतर आते हैं। तो वो हाई एल्टीट्यूड है और शायद चौदह हज़ार फीट के आसपास है। तो उस हाई एल्टीट्यूड सीमेंटेड ट्रैक पे एक ग्रुप गया हुआ था, जिसमें एक लड़के की जो है शाम को जो है उसको तबीयत ख़राब हो गई, वो खाना पीना खा के सोया। जब सुबह चार बजे समिट करने के लिए ये लोग जा रहे थे तो उसको जो है दिक्कत महसूस हुई। तो जो टूर ऑपरेटर और गाइड था उसने कहा कि कोई बात नहीं, हमने आपको दवाई दे दी है, आप शाम तक ठीक हो जाओगे, आप कोई बात नहीं, अगर आप नहीं चलना चाहते हो तो आप रेस्ट करो। जब वो वहाँ से चार छः घंटे बाद ट्रैक करके वापस आए हैं बेस कैंप में, तब तक भी उस लड़के की तबीयत बहुत अच्छी नहीं थी। तो इन्होंने कहा, और वो पैदल उतरने लायक भी नहीं था, तो टूर ऑपरेटर ने क्या किया कि सारे बाकी मेंबर्स को बोलो कि आप लोग पैदल नीचे उतरिए और हम इनको खच्चर पे लेके आ रहे हैं, और जैसे जैसे ये नीचे उतरेंगे, जैसे ही इनको ऑक्सीजन लेवल इनकी बॉडी का सही होगा, इनको इनकी तबीयत ठीक हो जाएगी। और उन जो बेसिक फर्स्ट एड जो दवाइयाँ दी जाती हैं ऐसे केसेस में, वो उन्होंने दे दी थी। परंतु उनको ये आइडिया नहीं था कि उस लड़के के फेफड़े में पानी भरना शुरू हो चुका है। फिर वो रास्ते में यूरिनल के लिए नीचे उतरा and he could not stand up, और फिर जब उसको अस्पताल ले गए तो he was declared brought dead, और डॉक्टर ने बोला कि इसके तो फेफड़ों में पानी भरा हुआ है। ये घटना हुई है साहब पिछले हफ्ते, तो इसी पे चर्चा चल रही थी। तो अब लोग कह रहे हैं कि साहब दोष किसका है, दोष किसका है, क्या हम उस टूर ऑपरेटर को स्यू करें, उसने ऑक्सीजन सिलेंडर क्यों नहीं रखा था, या या बहुत सारी बातें हो रही थी। तो मैंने कहा भैया दोष किसी का नहीं है, सबसे पहला दोष तो उस व्यक्ति का है कि तुम चौदह हजार फीट की हाइट पर घूमने जा रहे हो, सोने जा रहे हो, are you acclimatized for that height? भैया हम रहते हैं सी लेवल पे, मनाली जैसी जगह है, शिमला जैसी जगहें होती हैं पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार फीट तक। तो जो आदमी प्लेन में रहता है वो अगर शिमला मनाली आके सो जाता है तो उसको कोई दिक्कत नहीं होती। सात हज़ार फीट तक जो है ऑक्सीजन का लेवल इतना कम नहीं होता, कोई किसी किस्म की दिक्कत नहीं होती। हाँ, हम जब सीढ़ियाँ वीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो प्लेन्स की तुलना में यहाँ थोड़ी सी सांस ज़्यादा चढ़ती है।
परंतु ये जब हम इससे ऊपर जाने लगते हैं आठ हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार फुट पे, तो हमें दिक्कत होने लगती है। इसलिए यदि आपको हाई एल्टीट्यूड मतलब सात हज़ार फीट से ऊपर का टूरिज्म करना है तो इकट्ठे बारह हज़ार, चौदह हज़ार पे मत पहुंच जाओ। इसलिए मैं मना करता हूं कि अगर आपको Leh Laddakh जाना है तो पहली बात तो हवाई जहाज से मत जाओ। हवाई जहाज से आप दिल्ली से उड़े सीधे बारह हज़ार फीट पे लेह उतर गए, आपको पक्का दिक्कत होगी, सांस सांस नहीं आएगी, आपका सिर दर्द होने लगेगा। इसलिए ले जाना है तो बाई रोड जाओ और चार पांच दिन में ले पहुंचो। मैं आपको बताऊं, मैं अपना प्रत्यक्ष अपना निजी अनुभव बताता हूं। आज से दो तीन कोरोना आने से दो साल पहले मैंने और मेरे एक मित्र ने, हमने शिमला से, चंडीगढ़ शिमला से शुरू करके पूरा लाहौल स्पीति बाइक से सोलो राइड करते हुए मैं Leh Laddakh तक गया था, वो मनाली से वापस आ गया था। तो साहब पहली रात हमने शिमला में बिताई। हम शाम को दिन में डेढ़ एक बजे शिमला पहुंच गए थे। दिन में खाना पीना खाया और वहाँ से फिर हमारे एक लोकल मित्र थे, उनके साथ हम टहलने निकल गए और बाज़ार में मुझे कुछ शॉपिंग करनी थी, मुझे गम बूट्स लेने थे, हम उसके लिए चले गए। और मुझे याद है तीन बजे से लेके शाम सात बजे तक हम पूरा पैदल चलते रहे। उसने हमें इतनी सीढ़ियाँ चढ़ाई, इतनी सीढ़ियाँ चढ़ाई, थक के चूर हो गए, खूब सांस चढ़ी। पर हम सात हज़ार फीट पे शिमला पे लगभग सात हज़ार फीट पे चार घंटा तक पैदल चले। इससे क्या है, हमें खूब सांस चढ़ी और हम सात हज़ार फीट के लिए एक्लेमेटाइज हो गए। अगले दिन सुबह सुबह हम सात बजे हमने बाइक्स निकाली और हम नारकंडा और रामपुर शहर होते हुए कल्पा आ गए। कल्पा जो है लगभग दस साढ़े दस हज़ार फीट की हाइट पे है। तो अब हमारा क्या था, हमने ग्रेजुअली हाइट गेन की और सात हज़ार से अब आज की रात हम कल्पा रुके। कल्पा में भी हम काफ़ी देर तक पैदल चले, हमने सीढ़ियाँ चढ़ी, रात को वहाँ आराम से सोए। दस हज़ार फीट में हमें कोई दिक्कत नहीं हुई। शाम को, रात को एक बार जो है डीप ब्रीदिंग दो चार बार करनी पड़ी, थोड़ी सी ब्रेथलेसनेस दस हज़ार पे भी महसूस होती है, उसके लिए आप हल्की सी डीप ब्रीदिंग कर ले तो हो जाता है। उसके बाद अब हम वहाँ नेक्स्ट डे काफ़ी देर तक हम कल्पा में घूमते रहे, क्योंकि अगले दिन हमको चितकुल जाना था, तो हमारी राइड बहुत पचास साठ किलोमीटर की थी, तो हमें कोई जल्दी निकलना नहीं था। तो अगले दिन भी हम दस हज़ार साढ़े दस हज़ार फीट पे कल्पा में घूमते रहे, काफ़ी खूब सारा पैदल चलते रहे। चितकुल आ गए साहब। अगली रात हमने चितकुल में बिताई, चितकुल में भी हम काफ़ी घूमे। अब पिछले तीन दिन से हम सात हज़ार और दस हज़ार फीट पे हम वी वर वॉकिंग, तो we were now we were very well acclimatized for ten thousand feet, eleven thousand feet. उसके बाद सब हम आ, नाको पहुँचे। एक रात हमने नाको बिताई। नाको जो है ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार फीट पे है। अगेन हमने एक हज़ार फीट हाइट गेन किया। वहाँ पर भी हम पैदल झील पे गए, खूब तेज सांस चढ़ी, पर हमें किसी किस्म की ब्रेथलेसनेस नहीं हुई। उस रात हम ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार बारह हज़ार फीट के लिए एक्लेमेटाइज हो गए।
उसके बाद हम फिर सब बाइक चलाते हुए ताबो आए, ताबो से हम मुद चले गए, मुद पे भी हम खूब पैदल चले, रात हमने मुद में बिताई। तो पाँचवें दिन सब हम Kaza पहुंचे। अब now Kaza is at approximately twelve thousand feet. तो Kaza से हम रात को, Kaza हमें, हम, हमने कहा कि हम Kaza नहीं रुकेंगे, हम ऊपर चले जाएंगे। तो वहाँ पे लांगजा, हिक्किम, शिशम, ये इस टाइप के गांव हैं। वहाँ पे वो एक गांव है ना जो सबसे हाईएस्ट जहाँ पोस्ट ऑफिस है, वहाँ गए, उसके ऊपर हिक्किम गए। तो लांगजा जो है सब चौदह हज़ार तीन सौ चार सौ फीट की हाइट पे है, उसके ऊपर एक गांव है, उसके ऊपर हिक्किम जो है पंद्रह हज़ार पाँच सौ फीट की हाइट पे है। तो मेरे साथ जो मेरे मित्र थे, हरियाणा के हैं वो, वो बोले कि दादा आज हिक्किम में रुकते हैं। मैंने कहा नो। मैंने कहा देखो हम अभी तक बारह हज़ार फीट के लिए एक्लेमेटाइज हैं, बारह हज़ार तक हम सो चुके हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं हुई, पर हम इकट्ठे साढ़े पंद्रह पे, मतलब साढ़े तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार फीट के हाइट गेन करके रात को सोना, ये समझदारी नहीं है। हम ऐसा करते हैं चौदह हज़ार पे सोते हैं, साढ़े पंद्रह और चौदह में बहुत अंतर होता है, डेढ़ हज़ार फीट का अंतर है। तो मैंने कहा चौदह हज़ार पे भी हमें थोड़ी सी दिक्कत तो आएगी, पर हम परेशान नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि बारह हज़ार के लिए तो हम एक्लेमेटाइज हैं। वो नहीं माना, बोला कुछ ना होता, अरे मैंने कहा मर जाएगा। मैंने कहा भाई, मैंने कहा हम यहाँ एंजॉय करने आए हैं, हम यहाँ कोई सजा काटने थोड़ी ना आए हैं, हम दुख झेलने थोड़ी ना आए हैं। मैंने कहा समझदारी से काम लो, क्यों पंगे लेने हैं भाई, एंजॉय करने आए हो ना, तो खूब दबा के खाओ, बढ़िया खाओ, सो। पंद्रह हज़ार पाँच सौ फीट की हाइट पे सोओगे, सारी रात नींद नहीं आएगी, सारी रात सांस नहीं आएगी, सिर दर्द भयंकर होगा, सारी रात खराब हो जाएगी, अगला दिन खराब हो जाएगा। तो मैंने कहा ये पंगे क्यों लेते हो, जब आप एक्लेमेटाइज हो बारह हज़ार के लिए तो साढ़े पंद्रह पे नहीं सोना। वो नहीं माना। मैंने कहा तू भाई ऐसी तैसी करा अपनी, हम तो भाई लांगदा आ गए। हालांकि कायदन तो लांगदा भी चौदह हज़ार चार सौ पे थोड़ा सा ऊंचा था, पर मुझे मालूम था कि बारह साढ़े बारह तक मैं एक्लेमेटाइज हूँ तो साढ़े चौदह पे मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। तब हम वहाँ पर भी मैंने क्या किया, सोने से पहले लगभग एक घंटा वॉक कर लिया था। वो वॉक करना पड़ जाता है, जहाँ बाइक पार्क की वहाँ से पीजी काफ़ी नीचे था, एक दो बार ऊपर नीचे जाना पड़ा, सामान उठा के इतना भारी बैग पीजी तक ले जाना पड़ा, उसमें सांस चढ़ गई। तो एक दो घंटा जब वो जो वॉकिंग और शाम का खाना खाने तक का जो था, उससे हम थोड़ा सा एक्लेमेटाइज हो गए। साढ़े चौदह हज़ार पे साहब मैं रात को सोया, मुझे थोड़ी सी ब्रेथलेसनेस महसूस हुई, पर मैंने दो तीन बार प्राणायाम किया, तीन चार बार खूब गहरी सांस ली और उसके बाद मैं गहरी नींद सोया। मुझे रात भर में बिल्कुल भी किसी किस्म की ब्रेथलेसनेस नहीं हुई, कोई सिर दर्द नहीं हुआ, बिल्कुल। मैं सुबह, अच्छा सुबह मुझे निकलना था अब लेह के लिए, और it was very very tough ride, क्योंकि उसके आगे 120 किलोमीटर बड़ा भयंकर ऑफ रोड की सब जर्नी और बड़ी ज़बरदस्त वो राइड होती है। तो उसके लिए मुझे सुबह चार बजे निकलना था। मैं शाम रात को मुझे याद है मैं नौ साढ़े नौ बजे सो गया था, तो मैं चार बजे मैं सो के उठा, I was very fresh. सुबह चार बजे मैंने बाइक निकाली, 120 किलोमीटर साहब मैंने उस दिन ज़बरदस्त ऑफ रोड किया। क्या ज़बरदस्त उस रूट पे वो है आपकी वाटर क्रॉसिंग है, क्या शानदार वो, मतलब वो मेरे जीवन का सबसे मज़ेदार अनुभव था राइडिंग का, और वो शायद मेरे लाइफ का सबसे टफ ऑफ रोड एक्सपीरियंस था। मतलब Kaza से और ग्रामफू तक की वो जो राइड थी। उसके बाद मैं बाइक चलाता हुआ आ गया, मैं मनाली नहीं गया, मैं सीधा लेह की तरफ निकल आया। केलोंग के आसपास मैंने रात बिताई और उसके बाद अगले दिन मैं Leh Laddakh पहुंच गया। अब तक Leh Laddakh में मैं I was acclimatized for fourteen thousand feet, Leh is twelve thousand. तो मैं उसके बाद लेह दो दिन रुके हम लेह, उसके बाद हम तुरतुक चले गए और वो सोमोरीरी लेक और दुनिया भर की सारी लेक्स, वो पूरा हम उस इलाके में घूमते रहे। बीच में हमको सत्रह हज़ार चौबीस हज़ार फीट तक के पासेस पे से निकलना पड़ा, कहीं हमें रास्ते में कभी कोई दिक्कत नहीं हुई। मैं Leh Laddakh और ये आपका लाहौल स्पीति वैली में उन्नीस दिन तक घूमता रहा and I was so very well acclimatized, कहीं कोई किसी किस्म की दिक्कत नहीं हुई। तो साहब अगर Leh Laddakh और स्पीति वैली करना है तो आपको मिनिमम मिनिमम दस दिन की छुट्टी लेकर निकलना चाहिए, क्योंकि पाँच दिन तो आपको एक्लेमेटाइज होने में ही लग जाते हैं। अगर आपके पास छुट्टी ही पाँच दिन की है तो आप कैसे घूम लोगे Leh Laddakh या स्पीति वैली? बहुत से लोग क्या करते हैं कि वो बाई एयर ले आके उतर जाते हैं। मैंने कहा भैया एक तो पहली बात, लेह अपने आप में कोई डेस्टिनेशन नहीं है कोई बहुत अच्छा, लेह कोई ऐसा कोई शहर नहीं है जहां आप दुनिया घूमने आती है। श्रीनगर से लेह आने की जो जर्नी है, जो रास्ता है, उस रास्ते पे यात्रा करना, या मनाली से लेह आने का जो रास्ता है ना साहब, वो रास्ता, वो जर्नी असली रोमांच देती है, असली एडवेंचर वो जर्नी है, न कि लेह सिटी। तो जब आप बाई एयर आते हैं तो वो जर्नी तो आपने काट दी, वो जर्नी तो आपने की नहीं, तो आप लेह क्या करने आए हो? तो यदि आपको दिल्ली से लेह आना है तो आप मैक्सिमम एक काम कीजिए, श्रीनगर तक बाई एयर आ जाइए। श्रीनगर एक दो दिन रुकिए, क्योंकि श्रीनगर भी पाँच हज़ार फीट पे है। उसके बाद वहाँ से गुलमर्ग, गुलमर्ग, पहलगाम, सोनमर्ग चले जाइए, एक दो दिन वहाँ रुकिए, क्योंकि ये सारी जगहें भी आठ दस हज़ार फीट की हाइट पे आपको एक्सपोजर देती है। वहाँ खूब पैदल चलिए।
जब आप दस हज़ार फीट के लिए एक्सपोज हो जाए, फिर आप आराम से बारह हज़ार फीट पे है Leh Laddakh, आप आराम से आ सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आप डायरेक्ट ले जब Leh Laddakh लैंड करते हैं तो आपको इतनी दिक्कत होती है कि एक तो एक पहले दिन तो आपका सिर दर्द करता रहता है, डॉक्टर बोल देता है भैया पहले दिन बिल्कुल बाहर नहीं निकलना, जोर से तेज पैदल नहीं चलना, जोर से बोलना नहीं, खांसना नहीं, या वाह, और सारा दिन होटल में रेस्ट करो। तो होटल में एक दिन आपका होटल में सोने में बीत जाता है। कई लोग एक दिन में अगले दिन थोड़ा बहुत चलने लायक हो जाते हैं, नहीं तो अगले कुछ लोग दो दिन रेस्ट करते हैं। तो दो दिन होटल में क्यों सो रहे हो भैया, श्रीनगर सो लो ना एक दिन से, बाकी रोड की जर्नी करते हुए Leh Laddakh आ जाओ। वो दो दिन ये जो यहाँ Leh Laddakh पर सोने में वेस्ट करते हो, वो रास्ते की जर्नी को एंजॉय कर लो। और उसके बाद दो दिन Leh Laddakh घूमने के बाद नाउ इट्स फाइव डेज, आप पाँच दिन एक्लेमेटाइज हो चुके हैं और बारह हज़ार फीट की हाइट पे दो दिन सो चुके हैं। पाँच दिन में अब आप आगे आराम से जाइए, चाहे जिस पास पे चढ़ जाइए, चाहे जहाँ सो जाइए, आपको पूरी जर्नी में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसलिए यदि आप इस प्रकार का हाई एल्टीट्यूड टूरिज्म करना चाहते हैं, एडवेंचर करना चाहते हैं, तो कम से कम दस दिन की छुट्टी लेके आइए। उस दस दिन में पाँच दिन एक्लेमेटाइजेशन के लिए रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप सीधे बाई एयर आ जाएंगे तो बहुत दुखी होंगे। मेरे एक फ्रेंड आ गए थे, जैसे ही उतरे उनके बच्चे की तबीयत खराब हो गई, तुरंत घूमना घामना छोड़ के पहले अस्पताल गए और डॉक्टर ने बोला कि तुरंत वापस जाओ। अगले दिन फ्लाइट पकड़ के वापस हो गया जी Leh Laddakh. ये इसलिए दिक्कत आई क्योंकि वो बाई एयर Leh Laddakh गए थे। हाँ, आपके पास समय कम है तो वापसी आप बेशक बाई एयर कर लीजिए, दस दिन Leh Laddakh घूमिए और बाई एयर वापस आ जाइए, पर जाते समय बाई रोड ही जाओ, कम से कम दस दिन की छुट्टी लेके जाओ। और Leh Laddakh यदि आपका प्रोग्राम बन रहा है तो कुछ दिन अपने शहर में, अपने गांव में, अपने घर में कुछ दिन सीढ़ियाँ वीढ़ियाँ चढ़ने की, दो चार दस किलोमीटर पैदल चलने की थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लीजिए। थोड़ा सा जिसे कहते हैं ना वो कार्डियो ट्रेनिंग जिसे बोलते हैं, कि थोड़ा सा आपको तेज सांस चढ़ने की प्रैक्टिस हो जाए, जिससे कि आपकी सांस वहाँ चढ़े भी, आपको आपकी हार्ट बीट बहुत तेज हो तो आप पहले से उस चीज़ के लिए फिजिकली प्रिपेयर्ड है। और Pulmonary Edema या ये Acute Mountain Sickness जिसे AMS बोलते हैं, ये किसी को किसी का लिहाज नहीं करता है। पिछले दिनों एक पिछले साल एक केस हुआ था, एक, एक बहुत ही अनुभवी ट्रैवलर और Leh Laddakh के बड़े अनुभवी गाइड टूर ऑपरेटर, जो कि सैकड़ों बार Leh Laddakh की एक एक चोटी उन्होंने एक एक ट्रैक कर रखा था, उनकी AMS और Pulmonary Edema के कारण Leh Laddakh में मृत्यु हुई। तो उसमें भी सब सवाल उठा कि यार इतना अनुभवी आदमी को Pulmonary Edema कैसे हो गया। मैंने कहा भैया Pulmonary Edema अनुभव नहीं देखता है, आज आपका एक्लेमेटाइजेशन कैसा है वो ये देखता है। एक महीना पहले आप बहुत अच्छे एक्लेमेटाइज थे, उससे नहीं फर्क पड़ता है। एक महीना पहले आप समिट करके गए हैं, दो महीना पहले, दो महीना पहले, उससे फर्क नहीं पड़ता है। आज तो आप दिल्ली से आए हो ना, पिछले दो महीने में आप दिल्ली रह रहे थे। Now you are no more acclimatise for seventeen thousand feet या फोर्टीन थाउजेंड फीट। तो उस मित्र ने से क्या गलती हुई थी कि वो बाई एयर वही Leh Laddakh लैंड किए, वहाँ से उन्होंने अपने ग्रुप के साथ एक टैक्सी ली और शायद वो चौदह हजार फीट की हाइट पे रात को कहीं सोए थे। रात को उनको AMS हुआ और Pulmonary Edema के कारण, and he was a very experienced traveller, tour operator, guide. तो अनुभव का आपके एक्लेमेटाइजेशन से कोई संबंध नहीं होता। एक्लेमेटाइजेशन आपको आज करना है यदि आपको हाई एल्टीट्यूड पे एंजॉय करना है, तो इन बातों का ध्यान रखिए। अगले किसी एपिसोड में मैं बताऊंगा कि जब हम राइडिंग करते हैं, जब हम राइड्स करते हैं, जब हम बाइक्स पे Leh Laddakh जैसी दुर्गम जगहों पे जाते हैं तो उसके लिए क्या तैयारी करनी चाहिए, उसमें क्या-क्या समस्याएं आती हैं। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भैया प्लेटिना चली जाएगी क्या, पल्सर पैशन चली जाएगी क्या Leh Laddakh, तो उसमें क्या दिक्कतें आती हैं। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि the bike doesn't matter, the rider matters. आप किस बाइक पे Leh Laddakh जा रहे हो फ़र्क नहीं पड़ता, एक्टिवा पे भी औरतें जाती हैं, तो बाइक तो कोई भी चली जाती है। राइडर कितना फिट है इस डिफ़िकल्ट राइड के लिए, ये मैटर करता है। तो ये हम आने वाले हम्म, किसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। मैं आपको इस तरह अपनी घुमक्कड़ी के, अपनी फक्कड़ मस्ती वाली ज़िंदगी के बहुत सारे किस्से सुनाता रहूँगा। और ये किस्से, ये मैंने सारी ज़िंदगी, मैंने बोला ना, मैंने यही फक्कड़ मस्ती की है और ये, ये सारी ज़िंदगी का जो अनुभव है ये ऐसे ही फक्कड़ मस्ती से आया है। हम यूं ही किस्सा गोई करते रहेंगे, आपसे बातें करते रहेंगे। आपने मेरा चैनल देखा, सब्सक्राइब किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जल्दी अगले, अगले एपिसोड में फिर से मिलते हैं। Thank you very much.